सबसे पहले आप इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो में ना आप एक चीज देख पा रहे होंगे, जो ये समुंदर है ये बिल्कुल शांत है, सिर्फ यहाँ पर पानी जो है वो ठहरा हुआ है। इस ठहरे हुए पानी को कहा जाता है स्टिल वाटर। क्या कहा जाता है? स्टिल वाटर कहा जाता है। आपने गिनती की इस पूरे चैप्टर में चार चीजें पढ़नी होती हैं। एक चीज स्टिल वाटर, बाकी तीन चीजें मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले स्टिल वाटर क्या होता है? बिल्कुल शांत जल है, ठीक है, बिल्कुल शांत यहाँ पर जल है। अब आप मुझे बताइएगा, ये आपको शांत जल नजर आ रहा है? तो इस शांत जल के अंदर अगर मुझे कोई बोट चलानी है तो अगर बोट धीरे होगी तो मैं जल्द लेट पहुंचूंगा, तेज चलेगी तो जल्दी पहुंचूंगा। यानी कि स्टिल वाटर के अंदर मैं किसकी स्पीड निकालता हूं? बोट की स्पीड निकालता हूं। ये दूसरी बात है आपके पास, समझ में आया? जब आपके पास शांत जल होता है तो आपने ये समझा कि शांत जल क्या है, जब पानी में कोई भी, आ, कोई भी ऊपर नीचे कुछ नहीं हो रहा, बिल्कुल शांत है, तो उस केस में आप क्या करते हो, स्पीड ऑफ बोट से पता करते हो कि मैं कितनी जल्दी कहीं पर पहुंचूंगा। कोई दिक्कत यहाँ तक किसी को भी नहीं रही हो। अब ये देखिए, इसे कहते हैं धारा यानी कि स्ट्रीम वाटर। आप मुझे बताओ, मैं यहाँ पर टाइटैनिक जैसा जहाज भी छोड़ दूंगा तो वो भी स्टेबल नहीं हो पाएगा। मतलब पानी में इतनी ताकत है, पानी में इतनी ताकत है। तो तीसरी चीज यहाँ पर क्या है? स्ट्रीम वाटर। क्या है हमारे पास? स्ट्रीम वाटर। तो हमने तीन चीजें पढ़ ली। पहला हमने ये पढ़ा कि सर आपने बताया कि स्टिल वाटर क्या होता है, शांत जल होता है। अब इस शांत जल के अंदर सर आप बोट की स्पीड निकालोगे, क्योंकि शांत जल में तो आप देखोगे कि बोट तेज चल रही है कि धीरे चल रही है। उसके बाद स्ट्रीम के अंदर क्या है कि सर यहां पर अब बोट कोई काम नहीं करेगी, बोट जो है वहां पर कोई भी काम नहीं करेगी, जो काम करेगी वो धारा ही काम करेगी। कोई दिक्कत किसी को भी यहां तक नहीं हो। बढ़ते हैं आगे की ओर। ये वाला जरा पानी देखो कैसे बह रहा है, नीचे की तरफ बह रहा है, इसे कहते हैं डाउन स्ट्रीम।
क्या कहते हैं इसको हम लोग? डाउन स्ट्रीम कहते हैं। अब डाउन स्ट्रीम का मतलब क्या होता है कि आप जिस तरफ पानी बह रहा है आप उस तरफ ही जा रहे हो, जिस तरफ पानी बह रहा है आप उस तरफ ही जा रहे हो। अब अगली देखिए, अगली देखिए, बहुत ध्यान से देखिएगा। ये लोग ऊपर की तरफ जा रहे हैं लेकिन पानी नीचे की तरफ बह रहा है और पानी ने इनको ढकेल दिया, इसे कहते हैं अप स्ट्रीम। अब ये कहाँ चले गए? डाउन स्ट्रीम। अपने आप कहाँ चले गए? डाउन स्ट्रीम चले गए। कोई दिक्कत तो नहीं है ना? ये पानी के विपरीत जा रहे हैं तो इसे क्या बोलते हैं? अप स्ट्रीम कहते हैं। कोई भी दिक्कत यहाँ पर नहीं होगी, आप किसी को भी यहाँ पर दिक्कत नहीं होगी। फिर हम बढ़ते हैं आगे की ओर। अगर मैं आपसे ये बात कहूं, इस पिक्चर को ध्यान से देखिए, स्टिल वाटर समझ रहे हो, शांत जल है, तो वहां पर तो आप बोट चला सकते हो, बोट धीरे भी चल सकती है, तेज भी चल सकती है, कि आपकी बोट की गति पे डिपेंड करता है। स्टिल वाटर जहां पर लिखा हुआ है। अब ये अप स्ट्रीम क्या है कि ये लोग ऊपर की तरफ जा रहे हैं अपनी बोट लेके, ध्यान से वीडियो को देखो, ऊपर लेके जा रहे हैं तो ये धीरे जा रहे हैं ना, बहुत धीरे जा रहे हैं। और डाउन स्ट्रीम क्या है कि पानी तो नीचे की ओर जा रहा है। अब देखो जैसे ये डाउन स्ट्रीम में चले गए, पानी कितनी इनको तेजी से आगे ले गया। समझ के बात का मतलब? तो बाबू अप स्ट्रीम में स्पीड कम होती है और डाउन स्ट्रीम में स्पीड क्या होती है, ज्यादा होती है। किसी को भी कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं होगी। अब ध्यान से देखिए, चार कंसेप्ट जो मैंने आपको बताए हैं, still water, stream water, down stream और अप स्ट्रीम। देखो वो, वो मार भी नहीं रहे हैं, चाबुक भी नहीं मार रहे हैं, ऐसे ही वो चली जा रही है बोट अपने आप, क्योंकि यहाँ पर किसकी स्पीड है, धारा की स्पीड है, यानी कि स्ट्रीम की चाल है। यहां तक समझ में आया तो यस लिखेंगे। राधे राधे ऋषभ। तो बेसिकली हमें जो चार चीजें यहां से पढ़नी है ये है, सबसे पहले हमारे पास स्टिल वाटर, शांत जल। तो अगर मैं आपसे अब ये बात कहूं कि शांत जल के अंदर, शांत जल के अंदर मुझे क्या निकाल सकता हूं, स्पीड ऑफ द बोट. क्या निकाल सकता हूं, स्पीड ऑफ द बोट निकाल सकता हूं। अब धारा क्या होता है, धारा का मतलब तो वही है कि भैया पानी कैसे बह रहा है, पानी अप पे बह रहा है कि पानी डाउन पे बह रहा है। डाउन पे आपकी स्पीड क्या होगी, ज्यादा होगी, और अप पे क्या होगी, स्पीड कम होगी। आप समझदार हो ना, जब हम पुल के विपरीत जाते हैं, जब पुल पर चढ़ रहे होते हैं तो हमारी स्पीड या कम होती है, लेकिन जब नीचे उतरते हैं तो ज्यादा होती है। तो पुल के जब ऊपर चढ़ते हैं उसे कहते हैं अप स्ट्रीम, जब नीचे उतरते हैं उसे क्या बोलेंगे, डाउन स्ट्रीम कहेंगे। बस ये चार कंसेप्ट होते हैं। सबसे पहले हमें पता करना पड़ेगा कि स्टिल वाटर कैसे निकालते हैं। तो स्टिल वाटर निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए अब डाउन के लिए ना मैं पूरी क्लास के अंदर ये वाला सिंबल बनाऊंगा, डाउन के लिए ये वाला सिंबल और अप के लिए ये वाला बनाऊंगा। तो स्टिल वाटर का फॉर्मूला होता है down stream plus up stream divide by में दो। और स्ट्रीम वाटर का मतलब क्या होता है, down stream minus up stream divide by में दो। बस ये गिनती के दो फॉर्मूले हैं, बाकी इसके बाद कंसेप्ट हैं। तो स्टिल वाटर निकालना हो तो down plus up divide by two, और स्टिल वाटर निकालना हो तो down minus up divide by में टू। किसी को कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं होगी। बाकी आपको पता ही है कि distance is equals to speed into time होता है। ये सब तो आपको पता ही है ना कि किलोमीटर से मीटर पर आर में जाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच बटा अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे और इसका वाइज वर्सा। ये तो हमने अपना चैप्टर पूरा ख़त्म कर लिया है।